जै गुरुदेव जै महरसी कुशन वन का सेकेंड पार्ट एक्सरसाइज 3 2.3 ट्रास 10 एंची रटी टेस्ट बुक में जुटी है कुछ उसी को हम यहां पर साल्व करके आपको दिखा रहें दिवाइट पी एक्स एक्स रेश्टुगा 4 माइनस 3 एक्सी स्क्वेर प्लस 4 एक्स माइनस एक्स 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 स्क्वेर प्लस वन मायनस एक्स अब यह देखी इस यहां पर एक्स-बकाइब यह वेरिये बल्यु वैरिय अब यह तूप आवर यह ऊन पावर वाला पीछे चलाएं तो इसको प्रापर फॉर में एरेंज हैं तो यहां पर यह तु ठीक है प्वर power और यहां पर exponent 4 है, फिर यह 2 आया, 3 वाला exponent missing है, यह 4 x है, तो यहां exponent 1 है, यहां 5 x missing है, इसका मतलब x raise to 0 है, तो descending power में हैं, और इसके देखिए, इसका exponent degree, gx की degree 2 है, और px की degree 4 है, तो divide हो सकेगा यहां, तो हमने यह px को यहां लिखिया पूरा, और इसको proper order में देखिए, x square minus x लिखिए, इसको यहां लिखिए, और प्लस 1 लेके, तो proper order में रखिए, descending power के साथ में, power of the variable के साथ में, हमने यहां लिखाई है, और इसको यहां लिखिए, अब यह first term x raise to 0 है, और यह first term इसकी क्या x square, तो सिर्फ first term को हम divide करें, x square को divide करें, x raise to 4 को divide करें, x square, तो हमार पास x square है, अब x square से हमने multiplication, इसको x square के, तो x raise to 4 आ गया, फिर x square को हमने minus x multiplication के, तो minus x की वा गया, तो हमने इसको इदर पीछे रख देगा, और फिर x square को, प्लस x square को, प्लस 1 से multiplication किया, तो हमारा plus x square यह term है, अब हमने इनके sign change कर दिए, नीचे वाना जो हमारा product आए, इसको sign change कर दिए, इसको minus कर दिए, यह plus होगा, अब यह क्या हो जाएगा हमारा, यह देखिए, यह हमारा x raise to 4 cancel, पहली term cancel होना ही चाहिए, तो यह हमारा, यह cancel हो गया, यह cancel हो गया हमारा, और हम, अब क्या करते हैं, यह cancel हो गया, यह फिर descending order में हम को arrange करना है, तो यह क्या, प्लस x cube, तो प्लस x cube को यहा लिखेंग, इदा नहीं पीछे लिखेंगे, फिर x cube के बाद x square लिटर्म आएगी, तो 3 x square मानस में था और मानस x square तो minus 4 x square, 4 x as it is, 5 as it is, ऐसी आ गया, फिर अभी इसकी पहली टर्म, जो x cube है, उसको x square से divide करें, तो प्लस x आएगा हमारा, प्लस x cube है, और प्लस x square, तो जब divide करें तो प्लस x है, तो प्लस x हमने यहां लिखा, इस प्लस x हमने इसको multiply किया, तो x cube आए, इसके साथ multiplication करेंगा, तो minus x square आएगा, और 1 के साथ जब प्लस x का multiplication आएगा, तो प्लस x आजाएगा, अब हम यहां यह दोनों टर्म, फिर हमारे क्या हो जाता है, यह फिर cancel हो जाती है, तो हम यहां पर यह cancel कर रहे हैं, हम पहले भी कर सकते हैं, अगर आपको यहां दिखाने के लिए, कि यह cancel हो गया, अब यह हमारी टर्म के आगई, यहां माइनस 3x स्क्राइब यहां साइन चेंज के तो माइनस x हो गए, इसके बाद यहां पर देखी, x q वाले cancel होई, हमारे, यह हो जाएगा, माइनस 4x प्लस x, माइनस 4x स्क्राइब और प्लस 4x तो माइनस 3x स्क्राइब हो गया, यह 4x माइनस x 3x, प्लस 3x हो गया, यह 5x, as it is, अब यह माइनस 3x स्क्राइब को डिवाइड करने, प्लस x स्क्राइब तो हमारा माइनस 3 आगा, तो माइनस 3 हमने यहां लिखा, अब माइनस 3 स्क्राइब किया, तो माइनस 3x स्क्र विलिन सब दुन से हाट Яगा जो प्लस थी एक आ गा सकते हैं ऐसे हैं साथ प्लस हो जाए यह मानस हो जाए फिर यह वालिो टर्म हमारी थाय क्या है फ्र हम इसको कैंसिल कर सकते हैं यह हमने उकिन कर ते हैं यह हमारे केंचल अब और साथ में हमारा यह भी केंचल होगा यह 3 भी केंचल हो जाएगा और इसकों भी हम यह केंचल होगे यह बचा अब प्लस फाइग और यह प्लस त्री म्लाकर और remainder हमारा remainder हमारा हो गया 8 यह remainder इस तरह से यह हमारा problem को हमने solve कर लिया आसा है आपको समझना है अगर तो यह video number हमारा 13 था अब हम इसके आगे next video में हम दूपसरे प्रस्ण पर जाएंगे question number 2 इस एक्सेसाइब